अपने प्रेक्षणों को सारणी 5.2 में नोट कीजिए, ठीक है। अब इस सारणी में हमें नोट करना है कि कौन से विलयन का आ, कौन से विलयन किस लिटमस पेपर पर प्रभाव डालता है, कौन सा विलयन की बूंदें लिटमस कौन से लिटमस पेपर को चेंज करती हैं, नीले को चेंज करती हैं या फिर लाल को चेंज करती हैं। तो मैंने आपको बताया कि अम्ल जो होते हैं, अम्ल जो होते हैं वो नीले लिटमस पेपर को लाल कर देंगे, ठीक है, नीले लिटमस पेपर को लाल में चेंज कर देंगे, ठीक है। और क्षार जो होंगे वो लाल लिटमस पेपर को नीले में चेंज कर देंगे। ये मैंने आपको बताया कि अम्ल जो है वो ब्लू लिटमस पेपर को रेड में चेंज कर देंगे और बेस जो है वो रेड लिटमस पेपर को ब्लू में चेंज कर देंगे। तो ये आपको याद रखना है कि बी आर ए और आर बी बी, ठीक है, ए मतलब एसिडिक और बी मतलब बेसिक, ठीक है। और यहाँ पर ब्लू और ये रेड, ये रेड, ये ब्लू, ठीक है। तो एसिड विलयन में जब हम लिटमस पेपर को मिलाएंगे तो वो ब्लू से रेड में चेंज हो जाएगा और बेसिक विलयन में जब हम लिटमस पेपर को डालेंगे तो वो रेड से ब्लू में चेंज हो जाएगा। चूने का पानी बनाने के लिए किसी बोतल में चूने की कुछ मात्रा पानी में घोलिए। विलयन को भली भांति हिलाकर कुछ देर रखा रहने दीजिए। अब बोतल के ऊपर जो भी ऊपरी भाग से जो भी द्रव है वो किसी बर्तन में निथार लीजिए, ठीक है। यह द्रव ही चूने का पानी है, ऊपर वाला पानी जो ऊपर रह जाएगा वही द्रव चूने का पानी होगा, ठीक है। क्या आपको सूची में कुछ ऐसे विलयन हैं, क्या आपकी सूची में कुछ ऐसे विलयन हैं जिनका लिटमस पत्र पर कोई प्रभाव नहीं होता? इन पदार्थों के नाम लिखिए। जी हाँ दोस्तों, कुछ पदार्थ आपको ऐसे भी मिलेंगे जो ना तो नीले लिटमस पेपर को रेड में चेंज करेंगे और ना ही लाल लिटमस पेपर को नीले में चेंज करेंगे। तो ऐसे विलयन जो लाल अथवा नीले लिटमस पत्र के रंग को परिवर्तित नहीं करते उदासीन विलयन कहलाते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसे विलयन जो लाल अथवा नीले लिटमस पत्र के रंग को चेंज नहीं करते हैं उदासीन विलयन कहलाते हैं। ऐसे पदार्थ ना तो अम्लीय होते हैं और ना ही क्षारकीय होते हैं, ठीक है। आपने अब तीन चीज़ें पढ़ ली हैं, अम्ल, क्षार और उदासीन, ठीक है। तीनों चीज़ों को आपने अच्छे से क्लियर कर लिया है। अब हम दूसरे प्राकृतिक सूचक की बात करते हैं जो कि है हल्दी, ठीक है। इसके लिए क्रियाकलाप 5.2 करके देखते हैं। एक चम्मच हल्दी पाउडर लीजिए, इसमें थोड़ा जल मिलाकर इसका पेस्ट बना लीजिए। स्याही सोख्ता या फिर फिल्टर पेपर पर हल्दी का पेस्ट लगाकर हल्दी पत्र बनाइए और उसे सुखा लीजिए। अब आपने ये स्याही सोख्ता या फिर फिल्टर पेपर ही क्यों लिया? क्योंकि फ़िल्टर पेपर जो है वो पानी को सोख लेता है और हमने हल्दी पाउडर में थोड़ा सा जल मिलाया था पेस्ट बनाने के लिए, तो जो हमने जल इसमें मिलाया था वो स्याही सोखता या फिर फिल्टर पेपर जो है वो सोख लेगा, ठीक है, और पेपर पर सिर्फ हल्दी हल्दी बचेगी। अब हल्दी पत्र की पतली पतली पत्तियां काट लीजिए। अब आपको क्या करना है, उस हल्दी पेपर की पत्ती पत्ती पतली पतली पत्तियां जो है वो काट लेनी है। हल्दी पत्र की पत्ती पर एक बूंद साबुन का विलयन डालना है। आपको क्या करना है, एक बूंद साबुन का विलयन जो है वो इस हल्दी पेपर पर डालना है। आप क्या देखते हैं, इसी प्रकार सारणी 5.3 में दिए गए विलयनों का परीक्षण कीजिए और अपने परीक्षणों को सारणी 5.3 में नोट कीजिए। आप अन्य पदार्थों के विलयनों से भी परीक्षण कर सकते हैं। तो दोस्तों जो हल्दी पेपर बना है ठीक है, और उस पर हम साबुन की कुछ बूंदें डालेंगे तो वो साबुन की बूंदें जो है वो रेड कलर में कन्वर्ट हो जाएँगी। ठीक है दोस्तों, आपको ये याद रखना है क्योंकि साबुन की बूंदें क्या हैं, साबुन के विलयन की बूंदें जो है वो क्षार होती हैं। ठीक है, और जब क्षार को हम हल्दी के विलयन पर, हल्दी पत्र पर डालेंगे तो वो रेड कलर में चेंज हो जाएँगी। ठीक है, लेकिन हम अम्ल की बूंदें अगर उस हल्दी के पत्र पर डालेंगे तो उसमें कोई प्रभाव नहीं होगा। ठीक है, वो जैसा है वैसा ही कलर का रहेगा। ठीक है, तो नींबू का रस क्या होता है? नींबू का रस दोस्तों होता है एसिड। ठीक है, अम्ल होता है। ठीक है, और मैंने आपको बताया कि हल्दी पत्र पर अम्ल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ठीक है, तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। संतरे का रस भी यहाँ पर क्या है? अम्ल है। ठीक है, तो यहाँ पर भी हल्दी के पत्र पर संतरे के रस का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। सिरका भी खट्टा होता है और सिरका क्या होता है? अम्ल होता है, तो इसका भी हल्दी के पत्र पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। दूध या मैग्नीशियम दोस्तों क्षार होता है और मैंने आपको बताया कि हल्दी पत्र पर कोई सा भी अगर क्षार क्षारीय विलयन डालेंगे तो वो रेड कलर में चेंज हो जाएगा। तो दूध या मैग्नीशियम जब हम हल्दी के पत्र पर डालेंगे तो वो रेड कलर में चेंज हो जाएगा। खाने का सोडा भी क्षार होता है तो ये भी रेड कलर में चेंज हो जाएगा। चूने का पानी भी रेड कलर में चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पर शक्कर जो है वो ना तो अम्ल है और ना ही क्षार है, ये एक उदासीन है। ठीक है, तो हम इसको जब हम हल्दी पत्र पर डालेंगे तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक है, इस तरह से नमक भी अगर हम हल्दी के पत्र पर डालेंगे तो उस पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। हल्दी पत्र पर सिर्फ और सिर्फ क्षार का प्रभाव पड़ता है और क्षार को वो रेड कलर में चेंज कर देता है। ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, यहाँ यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है कि बेस बेस विलयन में अगर हम बेस विलयन को हल्दी पत्र पर डालेंगे तो वो उसको रेड कलर में चेंज कर देगी। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। आप अपनी माताजी के जन्मदिन पर उनके लिए विशेष बधाई पत्र बना सकते हैं। सादे सफ़ेद कागज़ की शीट पर हल्दी का पेस्ट लगाइए। इस तरह से सादे सफ़ेद कागज़ की शीट पर हल्दी का पेस्ट, उसमें थोड़ा सा जल मिला करके हल्दी का पेस्ट बना लेना है। ठीक है, और उसे सुखा लीजिए। इस तरह से आपको सुखा लेना है। अब रुई के फाहे की सहायता से आपको थोड़ी सी रुई लेनी है और इस पर चूने के पानी से एक खूबसूरत फूल बनाइए। रुई की सहायता से चूने के पानी से, चूने का पानी दोस्तों क्या है? क्षार है। ठीक है, चूने का पानी क्षार है और मैंने आपको बताया कि क्षार जो है वो हल्दी पत्र पर प्रभाव डालते हैं और हल्दी पत्र पर क्षार का जो रंग है वो रेड कलर में चेंज हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर जब हम चूने के पानी के को रुई की सहायता से हल्दी पत्र पर लगाएँगे तो वो रेड कलर में चेंज होता चला जाएगा। ठीक है, आपको एक सुंदर बधाई पत्र मिल जाएगा इस तरह से। ठीक है, ये हल्दी का पेस्ट है और ये चूने का पानी है। अब मैं समझ गया कि मेरी सफ़ेद कमीज पर पड़ा हल्दी का दाग साबुन से धोने पर लाल क्यों हो जाता है। ठीक है दोस्तों, बूझो यहाँ पर ये कह रहा है कि अब वो समझ गया है कि उसकी सफ़ेद कमीज पर, सफ़ेद कमीज पर हल्दी का दाग, ठीक है, उसकी सफ़ेद शर्ट पर हल्दी का दाग लग गया था। ठीक है, अब हल्दी का दाग जैसे ही साबुन के संपर्क में आया, मतलब क्षार के संपर्क में आया, तो वो लाल हो गया। मैंने आपको बताया कि हल्दी पत्र पर क्षार का प्रभाव पड़ता है और वो रेड कलर में चेंज हो जाता है।
ठीक है, जबकि अम्ल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता और उदासीन विलयन का भी कोई प्रभाव हल्दी पत्र पर नहीं पड़ता है, ठीक है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि साबुन का विलयन वो जो है वो क्षारकीय होता है, ठीक है। साबुन का विलयन क्षारीय होता है, जिसकी वजह से वो रेड कलर में चेंज हो जाता है। अब बात करते हैं सूचक के रूप में गुड़हल के पुष्प की, ठीक है। अब गुड़हल के पुष्प को सूचक के रूप में लेंगे, क्रियाकलाप 5.3 देखेंगे। गुड़हल के पुष्प की कुछ पंखुड़ियाँ एकत्र कीजिए। अब आपको क्या करना है, गुड़हल के फूल की कुछ पंखुड़ी एकत्र करनी है और उन्हें किसी बीकर में रखना है। इसमें थोड़ा गर्म जल मिलाना है, ठीक है। मिश्रण को कुछ समय तक रखना है जब तक कि जल जो है वो रंगीन ना हो जाए, जो गुड़हल के पुष्प का रंग जो है वो पानी में ना आ जाए, तब तक उसको ऐसे ही रखना है, ठीक है। अब रंगीन जल को सूचक के रूप में उपयोग करेंगे। इस सूचक की पाँच पाँच बूंदें सारणी 5.4 में दिए गए प्रत्येक विलयन में मिलाइए। ये जो विलयन आपको दिए हुए हैं इनमें इन सभी विलयनों में एक एक करके इस रंगीन जल की पाँच पाँच बूंदें आपको डालनी है, ठीक है। तो जब हम इन रंगीन विलयनों पर पाँच पाँच बूंदें डालेंगे तब हम देखेंगे कि उनका जो आरंभिक रंग है वो अंतिम रंग में किस रंग में चेंज होगा, ठीक है। तो शैम्पू का जो विलयन है वो जिस भी रंग में हो, जब हम उस पर इस गुड़हल के सूचक के विलयन की पाँच बूंदें डालेंगे तो वो ग्रीन कलर में चेंज हो जाएगा, ठीक है। क्यों होगा चेंज? क्योंकि शैम्पू जो है वो क्षारीय विलयन है। क्या है? क्षारीय विलयन। जब हम क्षारीय विलयन में इस गुड़हल के सूचक के विलयन की पाँच बूंदें डालेंगे तो वो ग्रीन कलर में चेंज हो जाता है, ठीक है। नींबू का रस क्या है? अम्लीय विलयन है, ठीक है। तो जब हम अम्लीय विलयन पर इस गुड़हल के पुष्प के सूचक की पाँच बूंदें डालेंगे तो वो पिंक कलर में चेंज हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब आपकी बात समझ में आ गई होगी कि जब हम क्षारीय विलयन में इस गुड़हल के पुष्प के सूचक की पाँच बूंदें डालेंगे तो वो ग्रीन कलर में चेंज हो जाएगा। जब हम अम्लीय विलयन में इस गुड़हल के पुष्प के सूचक की पाँच बूंदें डालेंगे तो वो पिंक कलर में चेंज हो जाएगा। मैंने आपको यहाँ पर आसानी के लिए लिख भी दिया है कि गुड़हल का पुष्प जो है वो अम्लीय विलयन में पिंक कलर देता है, ठीक है, और बेस में यानी क्षारीय विलयन में ग्रीन कलर देता है। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। गुड़हल के पुष्प का जो सूचक है उसकी जल की बूंदें अगर हम एसिड में डालते हैं तो वो पिंक कलर देता है, ठीक है। और अगर उसी हम गुड़हल के पुष्प के सूचक की पाँच बूंदें अगर हम बेस विलयन में डालेंगे यानी क्षार विलयन में डालेंगे तो वो ग्रीन कलर देगा, ठीक है। तो जो जो यहाँ पर क्षार होगा वो ग्रीन कलर में चेंज हो जाएगा और जो जो यहाँ पर अम्ल होगा वो पिंक कलर में चेंज हो जाएगा। शैम्पू तनु विलयन क्षार है तो ये ग्रीन कलर में चेंज हो गया, नींबू का रस अम्ल है तो ये पिंक कलर में चेंज हो गया, सोडे का जल जो है वो क्या होता है, अम्लीय विलयन होता है, ठीक है, तो ये भी पिंक कलर में चेंज हो जाएगा। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का विलयन भी क्या है, क्षारीय विलयन है, तो ये ग्रीन कलर में चेंज हो जाएगा। सिरका, सिरका क्या है, सिरका भी दोस्तों यहाँ पर क्या है, क्षारीय विलयन है, सॉरी अम्लीय विलयन है, क्योंकि ये खट्टा होता है तो अम्लीय विलयन है, तो ये पिंक कलर में चेंज हो जाएगा। जबकि जो न्यूट्रल विलयन होते हैं, जो उदासीन विलयन होते हैं, उनका इस गुड़हल के पुष्प की सूचक के बूंदों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, तो ये नो चेंज, जैसा कलर है वैसा ही रहेगा, ठीक है, नो चेंज हो जाएगा इसमें। ये बात आपको याद रखनी है।
सूचक का अम्लीय, क्षारकीय और उदासीन विलयनों पर क्या प्रभाव पड़ता है? गुड़हल के पुष्प का सूचक अम्लीय विलयनों को गहरा गुलाबी मैजेंटा और क्षारकीय विलयन को हरा कर देता है। ये मैंने आपको बता दिया बात, ठीक है। गुड़हल के पुष्प का सूचक जो है वो एसिड विलयन को किसमें चेंज करेगा? गुलाबी या फिर मैजेंटा कलर में, गहरे गुलाबी कलर में। जैसे मैंने आपको बताया कि जो अम्लीय विलयन है वो सॉरी जो अम्लीय विलयन नींबू का रस जैसे कि है ये, तो ये पिंक कलर में चेंज हो जाएगा, गहरे पिंक कलर में, ठीक है। और जो क्षारकीय विलयन है जैसे शैम्पू का विलयन है तो ये इनको हरा कर देता है, ठीक है। जब मैं शुष्क लिटमस पत्र खाने के सोडे के ठोस कण डालता हूँ तो मुझे सही परिणाम नहीं मिलते, क्यों, ऐसा क्यों होता है? खाने के सोडे का विलयन बनाकर परीक्षण करो। दोस्तों जब हम लिटमस पेपर पर सिर्फ ऐसे ही ठोस कण डाल देंगे यानी सूखे सोडे के कण डाल देंगे तो हमें कोई भी परिणाम नहीं मिलेंगे। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें खाने के सोडे का विलयन बनाना पड़ेगा, उसको जल में घोल करके ही इस लिटमस पत्र पर डालना पड़ेगा, तभी हमें सही रिजल्ट मिलेंगे, नहीं तो नहीं मिलेंगे, ठीक है। आगे पढ़ते हैं, ये अम्ल दिया हुआ है, ठीक है, गुड़हल के पुष्प, ये अम्ल है और ये सूचक है गुड़हल के पुष्प का सूचक, ठीक है, और ये क्षार है। आप इन प्राकृतिक सूचकों को बनाकर उनसे अम्लीय, क्षारकीय और उदासीन विलयनों में रंग परिवर्तन देखने का प्रयास कर सकते हैं। पहेली आपके लिए निम्नलिखित समस्या लेकर आई है। कॉफ़ी का रंग है भूरा और स्वाद है कड़वा, अम्ल है यह या है क्षार, प्रश्न बड़ा ही है दुश्वार, स्वाद के कारण से अनजान, बिना परीक्षण हो ना ज्ञान। दोस्तों यहाँ पर कॉफ़ी जो है वो कड़वी होती है, ठीक है, लेकिन ये जो होता है ये एसिडिक विलयन होता है। कॉफ़ी क्या है? एसिड है, ठीक है, कॉफ़ी एसिड है। मैंने आपको बताया कि सभी कड़वी चीज़ें जो है वो क्षार नहीं होती हैं, ठीक है, सभी चीज़ें कड़वी जो होती हैं वो क्षार नहीं होती हैं। सामान्यतः मोस्टली चीज़ें जो कड़वी होती हैं वो क्षार होती हैं, लेकिन सभी नहीं होती हैं। यहाँ पर कॉफ़ी जो है वो कड़वी होती है, फिर भी यहाँ पर ये कॉफ़ी जो है वो अम्ल होती है, ठीक है। क्रियाकलाप 5.4 देखते हैं। शिक्षक शिक्षिका से अपेक्षित है कि वे अपने किसी विद्यालय की प्रयोगशाला अथवा आसपास के किसी विद्यालय से निम्नलिखित रसायनों की उपलब्धता सुनिश्चित करें, ठीक है। तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लेकर आना है, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल लाना है, तनु नाइट्रिक एसिड लाना है, एसिटिक अम्ल लाना है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड तथा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को टीचर को कहीं ना कहीं से व्यवस्था करके लेके आनी है। इनमें से प्रत्येक विलयन पर तीनों सूचकों के प्रभाव को प्रदर्शित करना है। तीनों सूचक कौन-कौन से? लिटमस पेपर हो गया था हमारा, हल्दी हो गया था और गुड़हल के पुष्प का सूचक हो गया था। तीनों सूचकों के प्रभाव को इसमें हमें सारणी 5.15 में नोट करना है। अपने परीक्षणों को सारणी 5.5 में लिखिए। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल, तनु नाइट्रिक अम्ल और एसिटिक अम्ल, ये चारों ही एसिड हैं, ठीक है। और सोडियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम हाइड्रोक्साइड तथा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये तीनों क्या है, ये क्षार हैं। तो हमने यहाँ पर एक अम्ल ले लिया है और एक क्षार ले लिया है। हम इन्हीं दोनों पर लिटमस, हल्दी और गुड़हल के पुष्प के सूचक का प्रभाव देखेंगे, ठीक है। तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल acid H C L, H C L क्या है दोस्तों, ये अम्ल है, ठीक है, क्या है ये एसिड है। तो एसिड का लिटमस पेपर पर क्या प्रभाव पड़ता है, जब हम लिटमस पेपर को एसिड में डालेंगे तो हम देखेंगे कि इसका जो कलर है वो ब्लू से रेड चेंज हो जाएगा, ठीक है, ब्लू से रेड में हो जाएगा और रेड वाले पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बताया बी आर ए एसिड में ब्लू कलर रेड में चेंज हो जाता है, ठीक है। अब हल्दी के प्रभाव पर देखेंगे, हल्दी के पत्र पर प्रभाव, हल्दी के पत्र पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया कि हल्दी के पत्र पर सिर्फ क्षार का प्रभाव पड़ता है, जो कि येलो कलर से रेड में चेंज हो जाता है, क्योंकि हल्दी का पत्र येलो होता है और ये क्षार जब हम इसमें मिलाएंगे तो ये रेड में चेंज हो जाएगा, ठीक है। गुड़हल के पुष्प के सूचक का प्रभाव, अब गुड़हल के पुष्प का सूचक मैंने आपको बताया कि जो अम्ल होता है वो गुड़हल के पुष्प का सूचक उसको पिंक कलर में चेंज कर देता है, ठीक है, और सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि क्षार है तो उसको वो ग्रीन कलर में चेंज कर देता है, ठीक है। लिटमस पेपर पर मैंने आपको चेंज बता ही दिया, ठीक है। जो एसिड होगा वो ब्लू से रेड में चेंज होगा और क्षार जो होगा वो रेड से ब्लू में चेंज होगा। प्रयोगशाला अम्लों और क्षारकों के रख रखाव तथा उपयोग में अत्यधिक सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि ये संक्षारक प्रकृति के होते हैं जो त्वचा में जलन उत्पन्न करते हैं और इसे हानि पहुंचाते हैं, ठीक है दोस्तों, इसलिए आपको इन अम्लों और क्षारकों के रख रखाव में अत्यधिक सावधानी बरतनी।